दोस्तों, अगर आप बिहार शिक्षक भर्ती का फॉर्म भरने जा रहे हैं तो आपको कुछ चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से याद रखनी है, उसमें कहीं भी कोई गलती नहीं होनी चाहिए। इसीलिए बार-बार हम आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि फॉर्म में क्या कुछ चीज़ें कैसी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप एक बार फॉर्म सबमिट कर देते हैं तो उसके बाद आप फिर से आवेदन नहीं कर सकते। एक ऑप्शन उन्होंने ज़रूर दिया हुआ है कि आप का जब फॉर्म सबमिट हो जाता है उसके बाद कैंसिल करके जो भी चीज़ें हैं सुधार करके आप उसमें फिर से फीस सबमिट करके ये काम कर सकते हैं, लेकिन ऐसे नौबत आए ही ना, आप शुरुआत से ही कोई भी गलती होने नहीं दीजिएगा। जब हम बात करते हैं यहाँ पर कुछ आपके सवालों को लेकर के, खासकर OTHER STATE DOCUMENTS, ध्यान रखिएगा OTHER STATE में जब भी आप जाते हो तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करते हो कि आप जो है वो परमानेंट ओरिजिन आपका जो है वो बिहार से नहीं है। जब आप नो को सेलेक्ट कर लोगे तो आप यहाँ पर जनरल कैटेगरी में काउंट हो जाते हो और जनरल कैटेगरी के लिए किसी भी अदर डॉक्यूमेंट्स की ऐसे में ज़रूरत नहीं होती, चाहे मैं O B C, S C, S T की बात करें, विकलांग वाले की, महिला की बात करें, किसी भी उसमें, ये बात अच्छी तरीके से याद रखिएगा। उसके बाद जब हम पूरा फॉर्म मैंने बताया हुआ है कि कैसे फिल किया जाता है, कैसे आप फॉर्म भर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन को एक बार आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा, सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। CTET MARKS को लेकर के अगर हम बात करते हैं, CTET के मार्क्स में अभी तक जो उनका नोटिफिकेशन देखने को मिला है, जो अलग से इन्होंने खबरें दी हैं, उसमें यही है कि अगर आपके सीटेट, जब हम अपने आपके सर्टिफिकेट की बात करें उसमें क्वालिफाइड अगर लिखा हुआ है, आप किसी भी स्टेट से क्यों ना हो, अगर आपका क्वालिफाइड लिखा हुआ है, यानी ओबीसी, एससी, एसटी महिलाओं वाली बात होती है टी टू मार्क्स पर, और नब्बे नंबर आपका जनरल कैटेगरी का होता है, नाइन्टी नंबर, तो ऐसे में आप वहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। NIWAS वगैरह की आपको ज़रूरत नहीं है OTHER STATE में, क्योंकि आप OTHER STATE जब सेलेक्ट ही कर रहे हो तो OTHER STATE में आप कहीं से भी हो सकते हो। NIWAS उन्हें लगाना है जो केवल बिहार के हैं, जो बिहार के रेजिडेंट हैं, ठीक है। कुछ और चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। जैसे जब हम यहाँ पर बात करते हैं, ये आपका जो लिखा हुआ है एंटर पोस्ट प्रायोरिटी नंबर, अगर आप देखेंगे तो सबसे नीचे जब बीटीसी डीएलएड को आप सेलेक्ट करते हो तो पोस्ट प्रायोरिटी नंबर क्या है, तो इसमें वन फिल कर दीजिएगा आप वन टू फाइव टीचर के लिए, क्योंकि आप केवल one to five primary teacher का फॉर्म ही फिल कर सकते हैं, मतलब OTHER STATE वाले केवल वन टू फाइव ही भर सकते हैं, नौ दस ग्यारह बारह के लिए आवेदन नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि यहाँ पर स्टेट वन स्टेट टू की परीक्षा उन्होंने पास नहीं की हुई है, ठीक है। ये केवल बिहार के स्टूडेंट्स ने किया हुआ है, वही भर सकते हैं। इस चीज़ को भी आप अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा। बाकी इन सारे ऑप्शंस में मैंने आपको बताया हुआ है। कुछ बच्चों ने क्या है, क्या है कि न्यूनतम आपका फिफ्टी परसेंट उच्चतर माध्यमिक वाला सेलेक्ट कर लिया है, साथ में डीएलएड को, तो इसके लिए कोई इशू दिक्कत नहीं है, ऐसी कोई वो नहीं होगा कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। बाकी यहाँ पर ग्रेजुएशन के बाद डीएलएड यूपी में होता है। बीएड वाले अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे फिफ्टी परसेंट अंकों के साथ स्नातक और शिक्षा स्नातक, जो नीचे जस्ट ऑप्शन लिखा हुआ है यहाँ पे, उसके हिसाब से ही आप अपना फॉर्म भरिएगा, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको अच्छी तरीके से बता दी हैं, कुछ बातें मैंने आपको बताई हैं। फ़ोटो आपका लाइव जो है वो अपलोड होगा ऐसे में, ठीक है। मार्कशीट और जो भी चीज़ें हैं, अगर किसी का सर्टिफिकेट नहीं है तो वो अपना मार्कशीट का पीडीएफ बना करके अपलोड कर सकता है, हंड्रेड किलोबाइट से कम होना चाहिए, इसमें भी कोई कन्फ्यूज़न होना नहीं चाहिए।
ध्यान रखिएगा, पूरी कोशिश करिए कि आपकी ओरिजिनल चीज़ें वहाँ पर अपलोड करें। अगर वो चीज़ अपलोड अगर आपके पास ओरिजिनल की व्यवस्था नहीं हो पाती है और आप फिर भी चाहते हो फॉर्म भरना, तो एक आप रिस्क ऐसे में ले सकते हो, जो इंटरनेट से डाउनलोडेड जो आपकी कॉपी होगी, जो आपका रिजल्ट या मार्कशीट होगा, उसे आप अपलोड कर सकते हो। लेकिन इसमें रिस्क होगा, हो सकता है कि फॉर्म रिजेक्ट हो जाए, क्योंकि आपसे ओरिजिनल चीज़ों को ही वहाँ पर अपलोड करने की जो है बात की गई है, ओरिजिनल चीज़ें ही मांगी गई हैं। ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से याद रखिएगा। कुछ और बातें हैं यहाँ पर। मैंने कहा आपसे जब हम सर्टिफिकेट नंबर की बात करते हैं, जो सीटेट का है आपका, तो उसमें आपका जो एक दो चीज़ें हैं यहाँ पर, मैं आपको इसके पहले भी जानकारी दिया हूँ। एक आपका सीरियल नंबर दिया हुआ है, रोल नंबर, इनमें से आप कोई भी फिल कर देंगे। चूँकि आप साथ में इसकी मार्कशीट या सर्टिफिकेट भी अपलोड कर रहे हैं तो कोई इशू दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अभी भी आपका कोई सवाल अगर बचा है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। रात में क्लास होती है नौ बजे, लाइव क्लास होती है, उससे भी आप ज़रूर जुड़िए। अगर आप तैयारी करना चाह रहे हैं, केवल फॉर्म भरने से काम नहीं होगा, ये बात आपको भी पता है, तो तैयारी भी करिए। साथ में हमारे द्वारा बिहार शिक्षक भर्ती का Hard Copy नोट्स भी प्रोवाइड कराया जाता है। सबसे नीचे कॉन्टैक्ट नंबर अस्सी इक्यासी चौहत्तर सैंतीस चौंतीस लिखा हुआ है, आप इस पर संपर्क कर सकते हैं। एस सी ई आर टी को ध्यान में रख करके, बिहार एस सी ई आर टी को ध्यान में रख करके जो सिलेबस है, नया सिलेबस, उसके हिसाब से नोट्स तैयार किए गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।